मेरी जो व्यक्तिगत राय है वो बाबा बालकनाथ या किरोड़ी लाल मीणा में दो, दोनों में से किसी एक कैंडिडेट को CM घोषित।
सिद्धि कुमारी युवा है, वो बन सकती है।
ऐसा मुख्यमंत्री होना चाहिए जिसने पाँच साल धरातल पे काम किया हो, जिसने अन्याय भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई लड़ी हो, उसको मुख्यमंत्री बनाना चाहिए। वैसे डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा CM होने चाहिए।
Narendra Modi जी और Amit Shah और हमारी जो भारतीय जनता पार्टी है वो जो भी निर्णय लेगी वो हमें सर्वप्रिय है।
Modi जी पर भरोसा किया और Modi जी ने जो कार्य किए हैं सर्वप्रिय हैं।
भाई साहब, जो मीडिया ने जितने भी नाम चलाए उनमें से तो शायद आएगा नहीं, क्योंकि आपने जो नाम चला दिए हैं तो वो तो सारे डाउन हो गए हैं।
हम तो चाहते हैं राजस्थान में दूसरा Yogi आए, क्योंकि राजस्थान में इस टाइम भ्रष्टाचार लिमिट क्रॉस हो चुकी है।
राजस्थान में सबसे लोकप्रिय चेहरा है Vasundhara Raje जी और वही CM बननी चाहिए।
उसको स्टेबिलिटी लाने के लिए युवा चेहरा होना चाहिए, उसमें मेरे सामने एक ही नाम है, राज्यवर्धन सिंह राठौड़ का।
सक्सेसफुल मुख्यमंत्री है तो Vasundhara Raje है, नहीं इन पे किसी पे भी नहीं राजस्थान संभलेगा।
Modi के नेतृत्व में जो नाम तय किया है वही CM बनना चाहिए।
जो भी होगा 115 में से होगा, दो राज्य में भी हुआ है, उसमें जो भी विधायक है उसी में से हुआ है।
कोई नाराजगी नहीं है, हम सब खुश हैं क्योंकि हमारी भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन रही है, हमारे लिए सबसे बड़ा सौभाग्य है।
भारतीय जनता पार्टी से जो बनकर आए हैं पंद्रह एक सौ पंद्रह विधायकों में से ही जो मुख्यमंत्री सुना जाएगा और जो भारतीय जनता पार्टी के अंदर कोई उतार चढ़ाव नहीं है, भारतीय जनता पार्टी के सभी कार्यकर्ता एक समान है।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया और आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। जयपुर में हम मौजूद हैं BJP कार्यालय से थोड़ी दूरी पर, क्योंकि कार्यालय के बाहर अगर बात की जाए तो बैरिकेडिंग जो है वो लगाई गई है। वहां पर केवल कार्य आज कार्यालय में विधायकों को, व्यवस्था में लगे हुए कार्यकर्ता और जो पहले से वहां पर पदाधिकारी जो है वहां पर बैठते हैं उनको केवल इजाज़त है। उसके अलावा अगर आप देखेंगे तो यहाँ कार्यालय से 500 मीटर की दूरी पर जो बैरिकेडिंग लगाई गई है उसके बाहर पूरे राजस्थान से आने वाले BJP के कार्यकर्ता जो है कई सारे जो है यहाँ पर विधायक पहुँच रहे हैं, उनके समर्थक जो हैं, उनके अगर बात की जाए करीबी जो हैं वो यहाँ पर पहुँच रहे हैं। और अब जो है मामला बहुत ज़्यादा दिलचस्प हो चुका है। जो हमने छत्तीसगढ़ में देखा, जो मध्य प्रदेश में देखा, उसके बाद अब राजस्थान से क्या नाम होगा, तो केवल 10 से 12 नाम चल रहे थे, लेकिन अब अगर बात की जाए तो एक से लेकर के 115 तक जो विधायक BJP के चुन करके आए हैं, अब उनकी लिस्ट जो है ऊपर नीचे होना शुरू हो गई कि आखिर में से इनमें से कौन सा नाम निकल करके सामने आ सकता है। हमारे साथ तमाम यहाँ पर समर्थक जुड़े हैं, सबसे एक एक करके बात करेंगे कि सबकी क्या राय है, उनको क्या लग रहा है। हालांकि निर्णय शाम को आ जाएगा। निर्णय वैसे आ, अगर बात की जाए तो Delhi से आ चुका है, जयपुर पहुंच चुका है, राजनाथ जी के साथ जो पर्यवेक्षक है उनके साथ बस पहुंच रहा है कुछ ही देर में यहाँ पर BJP कार्यालय में, लेकिन बस उस पर जो है सहमति अभी बनना ज़रूरी है और वो नाम क्या है, कुछ भी हो सकता है 115 में से। आइए बात करते हैं। सर क्या नाम है आपका?
मेरा नाम आनंद सिंह है।
कहाँ के रहने वाले हैं?
मैं सिवाना विधानसभा से।
सिवाना विधानसभा के रहने वाले हैं। सर क्या लग रहा है सर मुख्यमंत्री, क्योंकि अब तो एक से 115 तक कुछ भी नाम निकल करो, 115 के बाहर भी कुछ भी नाम हो सकता है, आपको क्या लग रहा है, आपका पर्सनल ओपिनियन जानना चाहिए।
जो भी होगा 115 में से होगा, दो राज्य में भी हुआ है, उसमें जो भी विधायक है उसी में से हुआ है
जी।
तो उसके बाद क्या लग रहा है, Congress की भी नज़रें जो है बनी हुई हैं कि किसको बनाया जाएगा, कहाँ से हम लॉबिंग कर सकते हैं, कहाँ फिर संपर्क करेंगे, फिर हम जो है अशोक गहलोत पूरी नज़रें बना करके रख रहे होंगे अभी इस पर।
ऐसा कुछ नहीं है, भारतीय जनता पार्टी में जो भी निर्णय होगा सर्वमान्य होगा, सभी को मान्य होगा, कार्यकर्ता को भी होगा और सभी को होगा।
चाहे किसी कार्यकर्ता को भी होगा और सभी को मान्य होगा। जी आपका क्या नाम सर, कहाँ के रहने वाले हैं?
बहादुर सिंह बामला, चौहटन विधानसभा।
अच्छा सर, आपको क्या लग रहा है यहाँ पर दो राज्यों में तो चौंका दिया, ऐसे नाम सामने आए, ना कोई चर्चा, ना कहीं पर जो है उनका नाम सामने आया और सीधे मुख्यमंत्री के नाते उनका नाम सामने आया। आपको राजस्थान का क्या लग रहा है?
राजस्थान का ये है, हमारे भारतीय जनता पार्टी में सिस्टम है, कोई किसी भी कार्यकर्ता को मुख्यमंत्री बनाया जा सकता है। 115 विधायक भी है और भी उनको लगता है कोई योग्य है तो भारतीय जनता पार्टी का जो भी कार्यकर्ता है, ऐसा नहीं है कि भाई बड़े लेवल के नेता को बनाया जाए। हम तो क्या है, हर, हर किसान वर्ग, मध्यम वर्ग जो भी है, जिसको भी मुख्यमंत्री बनाया जाए, हमारे लिए वो भारतीय जनता पार्टी का जो कार्यकर्ता है वही मुख्यमंत्री बनेगा।
तो उसके बाद कुछ नाराज़गी है ऐसा कुछ?
कोई नाराजगी नहीं है, हम सब खुश हैं क्योंकि हमारी भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन रही है, हमारे लिए सबसे बड़ा सौभाग्य है।
सबसे बड़ा सौभाग्य ये है कि BJP सरकार बन रही है, इनका कहना है आपका?
सर, यहाँ पे जो पिछले पाँच साल में जो इस सरकार ने लूट की छूट दी हुई थी और जो ये अराजकता का वातावरण था, इससे जनता ऊब चुकी है और ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने के बाद में ये जन, जन, राजस्थान की जनता को राहत प्रदान करेंगे।
जी आपका क्या नाम है सर, कहाँ के रहने
जुंजाराम जी भैया, विधानसभा सिवाना, विधान सिवाना विधानसभा से हूँ।
हाँ जी,
हाँ, भारतीय जनता पार्टी से जो बनकर आए हैं पंद्रह एक सौ पंद्रह विधायकों में से ही जो मुख्यमंत्री चुना जाएगा। और जो भारतीय जनता पार्टी के अंदर कोई उतार चढ़ाव नहीं है, भारतीय जनता पार्टी के सभी कार्यकर्ता एक समान है, उसी आधार पर सभी विधायक एक समान है। जो सर बनकर आए गए CM के लिए वो सर्वोपरि होगा हमारा।
आपकी कोई पर्सनल कोई ओपिनियन आपका, आपके जहन में कोई नाम चल रहा हो
नहीं सर, जो पार्टी करेगी वो सर्वोपरि है।
जो पार्टी करेगी सर? आपके मन में कोई चल रहा है नाम?
Narendra Modi जी और Amit Shah और हमारी जो भारतीय जनता पार्टी है वो जो भी निर्णय लेगी वो हमें सर्वप्रिय है।
कोई नाम नहीं चल रहा। तीन दिसंबर को तो सोचा होगा कुछ।
नहीं, जो जो डिसीजन लेगी वो हमें सर्वप्रिय है।
देखिए यहाँ मामला जो है वो पलट चुका है रातों रात। आपको बता दें राजस्थान में परसों पहले बैठक होने वाली थी, लेकिन उससे पहले मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ ये इनडायरेक्टली वे से एक मैसेज जो है वो BJP हमेशा से देने का प्रयास करती है। अब आप देखेंगे विधायकों से भी हमने बात की तो उनका भी ये कहना था जो मान निर्णय तय करेगा उसको हम मानेंगे। आपका क्या नाम है सर, कहाँ के रहने वाले हैं?
सुमेर सिंह गुजर, दौसा, सिकराई विधानसभा।
दौसा के रहने वाले। अच्छा, क्या लग रहा है आपको यहाँ पर क्या हो सकता है, कौन CM बन सकता है? के बावजूद कोई मन में चल रहा होगा कोई नाम?
तो 115 विधायक है भारतीय जनता पार्टी के, उनमें से ही CM चेहरा होना चाहिए।
ये अभी अभी ये कल तक कहानी केवल बारह, बारह, दस से बारह नाम चल रहे थे, आज वो दस बारह से सीधे एक सौ पंद्रह नाम हो चुके हैं।
मेरी जो व्यक्तिगत राय है वो बाबा बालकनाथ या किरोड़ी लाल मीणा में दो, दोनों में से किसी एक कैंडिडेट को CM घोषित।
अच्छा, व्यक्तिगत राय आपकी, बाबा बालकनाथ क्यों, क्या कारण है?
देखो, राय ये है कि फर्स्ट बार विधायक के चुन के आए हैं वो, और विकास पे भी और ऊर्जावान भी है, तो सब तरीके से देखा जाए तो बाबा बालकनाथ बेटर है।
ठीक है, आपकी व्यक्तिगत, जी हाँ, यहाँ पर व्यक्तिगत राय भी जो है एक होता है, सबके मन में होता है कि जैसे क्रिकेट के मैच में होता है कि 11 खिलाड़ी हैं, खेलेंगे तो सभी देश को जिताने के लिए, लेकिन एक कोई फेवरेट होता है कि हाँ ये जो है अगर ये रन बनाएगा, ये विकेट लेगा तो और ज़्यादा अच्छा होगा। वही राय इन्होंने यहाँ पर दी। और भी लोगों से बात करें। आपका क्या नाम है?
मेरा है मसूद अहमद, ये जयपुर के।
कहाँ के रहने वाले मसूद अहमद? जयपुर के रहने वाले। आपके जहन में कोई नाम चल रहा है?
मेरे राय में तो सिद्धि कुमारी युवा है, वो बन सकती है।
और वैसे लेकिन दो राज्यों में तो हमने देखा ऐसे नाम निकल करके आ रहे हैं, ना कहीं चर्चा में ना कहीं कुछ, और मुख्यमंत्री बन रहे हैं।
ये भी नया ही चेहरा है, बिल्कुल युवा है, महारानी है, चला सकती है शासन।
युवा हैं, शासन चला सकते हैं महारानी। आपका क्या नाम है?
गोपाल मीना है सर, दौसा का रहने वाला हूँ।
कहाँ के रहने वाले हैं? दौसा के रहने वाले हैं। कोई दिमाग में नाम चल रहा है कोई मुख्यमंत्री के नाम?
ऐसा मुख्यमंत्री होना चाहिए जिसने पाँच साल धरातल पे काम किया हो, जिसने अन्याय भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई लड़ी हो, उसको मुख्यमंत्री बनाना चाहिए।
अच्छा, और उसके अलावा क्योंकि हमने दोनों राज्यों में देखा है, वो भी देखा जा रहा है शुरू से, मतलब बचपन से सामाजिक कौन कितना रहा है, राजनीति में कितना रहा है, संगठन में कितना काम किया, सब आंकलन करके छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में जो है यहाँ पर निर्णय लिया गया है।
सर यहाँ भी चौंकाने वाला नाम होगा, जैसे कि आ, मैं बोल रहा हूँ कि धरातल पे जिसने काम किया है वैसे डॉक्टर किरोड़ी लाल मीना CM होने चाहिए। उन्होंने पेपर लीक, भ्रष्टाचार, वीरांगनाओं का अपमान, ऐसे हर समाज के वर्ग की लड़ाई लड़ी है और लड़ते रहेंगे।
हर समाज के वर्ग की लड़ाई। तो देखिए सबकी अपनी अपनी यहाँ पर एक व्यक्तिगत राय भी है कि ये बने तो बेटर होगा, लेकिन नाम आ चुका है, सबको पता नहीं है। वो स्ट्रॉन्ग इतने BJP के सोर्सेज इतने, मतलब अगर बात करें वो इतना जो है गुपचुप तरीके से काम करते हैं कि खबर लीक ही नहीं होती कहीं से भी, बिल्कुल भी खबर लीक नहीं होती। नाम तो देखिए आ चुका है, अभी भी हम चर्चा कर रहे हैं, लेकिन वो नाम राजनाथ जी लेकर के आ चुके हैं, सब जानते हैं। अब नाम कौन होगा शाम तक डिक्लेयर होगा। लेकिन आपको, आपका क्या नाम है सर?
मेरा नाम केशव सिंह राजपूत है, करौली जिला का।
कहाँ के रहने वाले हैं? आपको क्या लग रहा है सर, क्या हो सकता है वो लिफाफे में नाम किसका हो सकता
Narendra Modi के नेतृत्व में जो नाम तय किया है वही CM बनना चाहिए।
है? होगा तो वही, वो, वो भी उसके भी कई सारे जो है यहाँ पर आ, वो आ, मापदंड देखे जाते हैं, उनके बाद जो है वो नाम चर्चा होने के बाद सामने आता है। लेकिन कोई आपके दिमाग में चल रहा है कौन सा नाम हो सकता
नहीं नहीं नहीं, वो जो Narendra Modi नेतृत्व में मान्य है हमारे सिर माथे।
है? वही मान्य आपके लिए। आपका क्या नाम है सर?
धनपत सिंह भाटी नाम है, जैसलमेर विधानसभा।
आप कहाँ के रहने वाले हैं? जैसलमेर। क्या लग रहा है सर, क्या नाम हो सकता है उस लिफाफे में?
पार्टी आलाकमान जो तय करेगा वही नाम होगा।
नाम, नाम तो देखिए वही है, लेकिन कुछ आपके कुछ एक व्यक्तिगत कुछ राय कि हाँ ये नाम हो सकता है
मैं तो पार्टी का कार्यकर्ता हूँ, मुझे को मेरे को तो वही स्वीकार है जो पार्टी नेतृत्व तय कर रहा है।
जो पार्टी नेतृत्व तय करेगा। आपका क्या नाम है?
गुर्जर, बयाना भरतपुर।
कहाँ के रहने वाले हैं? सिंह भरतपुर के रहने वाले। आपको लग रहा है कौन सा नाम हो सकता है यहाँ पर?
ने देखो, Modi जी पर भरोसा किया और Modi जी ने जो कार्य किए हैं सर्वप्रिय हैं।
हाँ,
ऐसे ऐसे कार्य किए हैं जो जब से देश आज़ाद हुआ और उस आतंकवाद की, आतंकवाद को झेल रहा देश, Modi के सराहनीय, Modi के कार्य को, कार्यशैली को।
देने में Modi साहब के नाम पर चुनाव हुआ है, Modi का कैंडिडेट स्वीकार हुआ राजस्थान को।
Modi का कैंडिडेट स्वीकार होगा। देखिए ये जो है अब यहाँ पर आपको परसेप्शन देखने को मिलेगा। आपका क्या नाम है सर?
भाई साहब प्रताप सिंह नाम है मेरा, मैं करौली ज़िले से हूँ।
कहाँ के रहने वाले हैं? जी, आपको क्या लग रहा है यहाँ पर कौन सा नाम हो सकता
भाई साहब जो मीडिया ने जितने भी नाम चलाए उनमें से तो शायद आएगा नहीं, क्योंकि आपने जो नाम चला दिए हैं तो वो तो सारे डाउन हो गए हैं। जितने भी इन्होंने CM दिए हैं सब ऐसे दिए हैं बिल्कुल धरातल से जुड़े हैं, सब ऐसे दिए हैं बिल्कुल धरातल से जुड़े हुए और एकदम सामान्य व्यक्ति। आगे भी शायद ये राजस्थान में इसी तरीके का नेतृत्व लाना चाहते हैं जो एकदम बिल्कुल धरातल पे हो और एकदम बिल्कुल नॉर्मल।
है? देखिए ये जो यहाँ पर ये परसेप्शन BJP ला रही है, इससे जो अभी के जनरेशन में जो यहाँ पर अगर बात की जाए जो कार्यकर्ता हैं वो बहुत जो है यहाँ पर खुश हैं, क्योंकि उनको दिख रहा है कि BJP जो है एक दरी बिछाने वाले कार्यकर्ता का भी कैसे कब सम्मान करती है, कब जो है उसको उसका फल मिलेगा, ये जो है यहाँ पर देखा जा सकता है। केवल एक नाम पर ही नहीं, वो उसको उसके जीवन में उसने जो काम किया है उसका संघर्ष का उसको परिणाम यकीनन यहाँ देखने को मिलता है। ये और भी कार्यकर्ता हैं, उनसे भी बात करेंगे। सर आपका क्या नाम है?
मेरा नाम अजय सिंह गुजर, मैं हवा महल क्षेत्र से रहता हूँ।
जी बताइए, आपको क्या लग रहा है यहाँ क्या होने वाला है आज?
देखो ऐसा है कि सर कि हम तो चाहते हैं राजस्थान में दूसरा Yogi आए, क्योंकि राजस्थान में इस टाइम भ्रष्टाचार लिमिट क्रॉस हो चुकी है और महिलाओं के साथ जो अत्याचार, अपराध की गतिविधियाँ जो कि यूपी से जो अपराधी है वो राजस्थान में आ चुके हैं। Congress सरकार ने पाँच साल में उनको शरण दिया है और यहाँ पर अपराध की गतिविधियाँ दिन ब दिन बढ़ी जा रही है। जितना Yogi जैसा कोई मुख्यमंत्री राजस्थान का नहीं आएगा उतना राजस्थान में भ्रष्टाचार और अपराध खत्म नहीं हो सकता। तो हम जनता यही चाहती है इस बार नया CM हो, नया चेहरा हो, ऐसा चेहरा हो कि जो राजस्थान की काया पलट दे और यहाँ पे दूसरा काशी काशी राजस्थान को बनाए।
दूसरा काशी राजस्थान को बनाए। सर आपका एक कमेंट, क्या लग रहा है आप?
रामकिशोर चोयल, डेगाना विधानसभा क्षेत्र। राजस्थान में सबसे लोकप्रिय चेहरा है Vasundhara Raje जी और वही CM बननी चाहिए।
तो इनकी राय है Vasundhara Raje. आपका क्या नाम है सर?
मेरा नाम विक्रांत चौधरी, मैं यहीं जयपुर से हूँ, वैसे गंगानगर से हूँ।
कहाँ के रहने वाले? जी बताइए, आपको क्या लग रहा है ये दो राज्यों के बाद आपका क्या आंकलन है?
जी मेरा ये मानना है कि युवा चेहरा होना चाहिए जो आगे आने वाले 20 साल तक ये जो बदलाव की राजनीति हर पाँच साल बदल जाती है, तो उसको स्टेबिलिटी लाने के लिए युवा चेहरा होना चाहिए। उसमें मेरे सामने एक ही नाम है, राज्यवर्धन सिंह राठौड़ का।
राज्यवर्धन सिंह राठौर का।
जी वो युवा हैं और ईमानदार हैं, मेहनती हैं। अगर 24 घंटे उनको काम मिले तो उसमें से 18 घंटे काम करते हैं पूरे दिन में, तो उस तरीके के साल के अंदर वो 10 साल का काम कर सकते हैं एक साथ में। तो इस तरीके का युवा चेहरा चाहिए। Congress में जो युवा चेहरा है सचिन पायलट का है आगे, तो उनको टक्कर देने लायक भी हमारा ये राज्यवर्धन सिंह जी राठौड़ का चेहरा है।
ठीक है, बहरहाल लेकिन Congress तो है वो सचिन पायलट को चेहरा दे रही है और वो पता नहीं बनेंगे वहाँ नहीं बनेंगे। तमाम ओएसडी के खुलासे के बाद भी Congress में वो बने हुए। खैर उनका निर्णय। आपका क्या नाम है?
मेरा नाम महावीर माली है और मैं बालोतरा से पार्षद हूँ नगर परिषद में।
अच्छा, एक एक कमेंट जल्दी से, शॉर्ट कमेंट यहाँ पर, क्या लग रहा है आपको, क्या निर्णय आ सकता
हमारा जो माननीय Narendra जी Modi जो निर्णय करेंगे वो हमें सर सर स्वीकार निर्णय है और 115 में से कोई भी बन सकता है।
है? एक से 115 अब जो है पूरी लिस्ट यहाँ पर ऊपर नीचे होना शुरू हो गई है। आपका आपका क्या नाम है, कहाँ के रहने वाले हैं?
लाला शर्मा नाम, दौसा जिला सिकंदरा।
आपको क्या लग रहा है, क्या हो सकता है नाम?
सक्सेसफुल मुख्यमंत्री है तो Vasundhara Raje है, नहीं इन पे किसी पे भी नहीं राजस्थान संभलेगा।
ठीक, आपका क्या नाम है?
मैं प्रदीप देहरादून श्री गंगानगर से आए हैं हम लोग।
आपका एक कमेंट, क्या लग रहा है, क्या नाम हो सकता है?
विश्व की सबसे बड़ी लोक बड़ी लोकतांत्रिक पार्टी है ये। आंतरिक लोकतांत्रिकता मजबूत है, सबसे राय लेके किसी को भी मुख्यमंत्री बनाया जाएगा। Narendra Modi जी के द्वारा, Amit Shah जी के द्वारा, नड्डा जी के द्वारा, प्रदेश नेतृत्व के द्वारा वो सर्वमान्य होगा और अच्छे काम करेंगे।
ठीक है, आपका एक कमेंट जल्दी।
जोशी।
हाँ, क्या CP Joshi ठीक है, तो अभी BJP कार्यालय जयपुर से, BJP जो प्रदेश कार्यालय है जयपुर में, वहां से लगातार हम आपके तक कवरेज दिखा रहे हैं, क्योंकि समर्थक जो पूरे प्रदेश भर से जुट रहे हैं उनको अंदर जो है यहाँ पर जाना अलाउड नहीं है। अंदर केवल विधायक, उनके अलावा उनके जो करीबी हैं या फिर जो व्यवस्था में लगे लोग हैं उन्हीं को जाने दिया जा रहा है। और बाहर आप देख सकते हैं लगातार जैसे जैसे समय बीतता जा रहा है, दोपहर का समय अब आ रहा है, वैसे वैसे जो कार्यकर्ता हैं वो पूरे प्रदेश भर से यहाँ पर जुटना शुरू हो गए हैं और अपनी राय भी रख रहे हैं। लेकिन अधिकतर का ये कहना है जो भी निर्णय आएगा आला कमान से, प्रधानमंत्री Narendra Modi, देश के गृह मंत्री Amit Shah, राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा जो तय कर रहे हैं वही निर्णय जो है उनको सर्वमान्य जो है यहाँ पर होगा। और ये देखिए बहुत स्ट्रेटेजिकली वे से ये किया गया है। पहले छत्तीसगढ़, फिर मध्य प्रदेश और राजस्थान को इसलिए होल्ड पर रखा गया ताकि वहाँ का पहले जो है देखे किस हिसाब से वहाँ पर बदलाव किया गया। उसके बाद अब राजस्थान का अब जो है वो इंतज़ार है, शाम आते आते जो है नाम तय हो जाएगा और तब तक ऐसे ही जमावड़ा बाहर कार्यकर्ताओं का वो बढ़ता जाएगा। अब आपको क्या लग रहा है, अब क्योंकि वो लिस्ट जो 10-12 नामों की थी अब वो केवल 10-12 नामों की नहीं रह गई है मुख्यमंत्री के लिए, अब एक से लेकर 115 तक हर नाम की चर्चा हो रही है, हर नाम को लेकर के यहाँ पर समीक्षा हो रही है, किसने कितना काम किया, संगठन में कितना काम किया, कोई भी नाम हो सकता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जमावड़ा लगातार बना हुआ है। आपकी क्या राय है, आपको क्या लग रहा है? अभी भी समय आप अपनी राय जो है हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिए कि कौन हो सकता है राजस्थान का अगला मुख्यमंत्री।